Hello friends, welcome back to my channel official M Rao. तो दोस्तों हम लोग कर रहे हैं tgt pgt के प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस का रिवीजन। तो और अगर आपको ये वीडियो अच्छा लग रहा है तो प्लीज़ इसको लाइक करिएगा और वीडियो को शेयर कर दीजिएगा। हमारे पास क्वेश्चन है, if x y equal to c square then maximum value of a x plus b y equal to क्या होगा। तो ये क्वेश्चन आया है T G T two thousand one में। तो इस तरीके के क्वेश्चन करने के लिए सबसे पहले हम लोग हमें क्या वैल्यू मैक्सिमम करनी है, मैक्सिमम वैल्यू निकालनी है इसकी। तो इसको हम लोग कुछ मान लेंगे, मान लेंगे इसको s equal to a x plus b y. तो एस को जब हम लोग मान लिया a x plus b y, तो इसका अगर फर्स्ट डेरिवेटिव और सेकंड डेरिवेटिव, फर्स्ट डेरिवेटिव को जीरो करेंगे और उस पर वैल्यू निकालेंगे, सेकंड डेरिवेटिव देखेंगे उस वैल्यू रख कर, तो अगर सेकंड डेरिवेटिव अगर निगेटिव आ गया तो वैल्यू हमारी मैक्सिमम होगी और फिर मैक्सिमम वैल्यू इसमें रख देंगे। तो हमें दिया क्या गया है, x y equal to c square, ये वैल्यू दी गई है। तो इसको इक्वेशन नंबर वन डाल लेते हैं और इसको इक्वेशन नंबर टू। तो यहाँ से हम लोग इसको हल करेंगे। तो यहाँ से यस क्या आ जाएगा, ये वैल्यू यहाँ से पुट कर लेंगे ए एक्स प्लस बी, और यहाँ बाई की वैल्यू हम लोग पुट कर लेंगे। बाई की वैल्यू पुट कर लेंगे तो क्या आ जाएगा, c square upon x, c square upon x. इसको इक्वेशन नंबर तीन डाल लेंगे। अब हम लोग इसका करेंगे d s over d x, d s over d x. हमने बाई क्यों हटाया, क्योंकि हमें इसको डिफ्रेंशिएट करना था विद रिस्पेक्ट टू एक्स, थोड़ा आसान रहेगा। जब d s over d x यानी एस का एक्स के सापेक्ष अवकलन करेंगे तो यहाँ क्या आ जाएगा, ए आ जाएगा, कांस्टेंट टर्म एक्स का वन हो जाएगा, प्लस बी और सी स्क्वायर, ये तो कांस्टेंट टर्म हो गए, और वन अपॉन एक्स का differential minus one upon x square, ये वैल्यू आ गई माइनस का वन अपॉन एक्स स्क्वायर। अब हम लोग क्या करेंगे, यहाँ से इसको जीरो कर देंगे। यहाँ लिखेंगे for maximum, for maximum और मिनिमम क्या हो जाएगा, d s over d x, d s over d x equal to zero. तो यहाँ से ये वैल्यू अगर जीरो करेंगे तो this implies क्या हो जाएगा, यहाँ से ये आ जाएगा a minus b c square upon x square equal to zero. तो यहाँ से हमें x की वैल्यू क्या मिलेगी, या यूँ कहें एक्स स्क्वायर इक्वल टू क्या आ जाएगा, a upon b c square.
Sorry x square equal to, ये उल्टा हो गया, ये हो जाएगा b c square upon a। अब यहाँ से x की वैल्यू अगर निकालेंगे, x की वैल्यू निकालेंगे तो आ जाएगा b plus minus c root b upon a, ये वैल्यू आ गई यहाँ से। तो यहाँ से अब हम लोग निकालेंगे इक्वेशन नंबर तीन से। अगर हम लोग इसका डी टू एस ओवर, अगर इसका सेकंड डेरिवेटिव निकालेंगे तो ये आ जाएगा d two s over d x two, क्या आ जाएगा, ए तो कांस्टेंट है जीरो हो गया, माइनस और बी सी स्क्वायर ऐसे ही रहेंगे कांस्टेंट टर्म है, और वन अपान एक्स स्क्वायर का डिफरेंशियल क्या हो जाएगा माइनस का टू अपान एक्स क्यू, ये वैल्यू आ गई। तो माइनस माइनस प्लस हो जाएगा, तो यहाँ से क्या आ जाएगा two b c square upon x cube. तो यहाँ क्या है d two s over d x two, ये हमारा पॉजिटिव आ रहा है, पॉजिटिव आ रहा है, बट हमें एक्स की दो वैल्यू क्या है, एक पॉजिटिव एक निगेटिव। तो पॉजिटिव वैल्यू से ये वैल्यू पॉजिटिव तो नहीं आएगी, पॉजिटिव अगर रखेंगे तो ये मिनिमम आ जाएगी, बट हम एक्स की निगेटिव वैल्यू रखेंगे तो उसका मान क्या आएगा, यहाँ आगे देखते हैं इसको। तो यहाँ से क्या आ जाएगा, x equal to हम लोग लेंगे माइनस का c root v upon a, तो यहाँ से आ जाएगा d two s over d x two, क्या आ जाएगा टू we C square और x cube upon x cube, ये वैल्यू पुट करेंगे तो ये आ जाएगा माइनस का सी क्यू और we upon ए की whole power three by two. और ये वैल्यू कैसी आ गई, ये वैल्यू निगेटिव आ गई एक तरीके की, तो इसको ये वैल्यू लिख लेंगे निगेटिव। तो यहाँ से निगेटिव आ गई तो हमारी मैक्सिमम वैल्यू जो है क्या आ जाएगी यहाँ से, तो यहाँ से s equal to maximum s equal to हमने क्या माना था ए एक्स, एक्स की वैल्यू माइनस का c root v upon a और माइनस plus b, y की जगह हमने क्या किया था, y की वैल्यू यहाँ रख ली थी माइनस का ए एक्स अपान बी, तो ये आ जाएगा माइनस का बी और c square upon c root b upon a. यहाँ से जब इसको सॉल्व करेंगे तो ए से ए कैंसिल हो जाएगा, ए से ए कैंसिल हो गया तो ये आ जाएगा सी रूट we और ये आ जाएगा एक सी से सी कैंसिल हो जाएगा और ये आ जाएगा माइनस का सी रूट ए बी और यहाँ आ जाएगा, इसको हम लोग लिख लेंगे ये रूट ए है, नहीं कैंसिल होगा यहाँ पर, तो यहाँ सी तो बाहर आ जाएगा बट ए बी आ जाएगा यहाँ से रूट ए बी, तो ये आ जाएगा माइनस का two c root a b। तो इसके अकॉर्डिंग हमारा जो ऑप्शन आएगा ऑप्शन नंबर सी यहाँ से करेक्ट हो जाएगा। तो दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास है d y over d x equal to e की पावर एक्स माइनस वाई कोष्टक में ई की पावर एक्स माइनस ई की पावर वाई। तो ये कुछ क्वेश्चन को हमें सॉल्व करना है। तो हमें differential equation दी गई है तो इसको हमें सॉल्व करना है। ये क्वेश्चन आया है T G T two thousand one में। तो सबसे पहले इसको सॉल्व करने के लिए क्या करेंगे, d y over d x इसको लिख लेंगे ई की पावर एक्स अपान ई की पावर वाई और ये है ई की पावर एक्स माइनस ई की पावर वाई। तो यहाँ से क्या आ जाएगा, अगर ई की पावर वाई इधर ले आए तो यह आ जाएगा ई की power y d y over d x equal to क्या आ जाएगा, ई की पावर एक्स से इसमें मल्टीप्लाई कर देंगे, ई की पावर एक्स से मल्टीप्लाई करेंगे तो हमें क्या मिलेगा यहाँ से ई की power two x minus e की पावर एक्स प्लस वाई। तो ये वैल्यू आ गई यहाँ से। तो यहाँ से क्या होगा, हम लोग मान लेंगे ई की power y equal to e की वाई ए की power y equal to b। तो इसका जब इंटीग्रल करेंगे यानी कि डिफरेंशियल करेंगे तो ये आ जाएगा ई की पावर वाई और d y over d x equal to d v over d x. तो यहाँ से क्या जाएगा ई की power y d y over d x, ये वैल्यू किसकी है, ये है d v over d x. तो ये आ जाएगा d v over d x equal to e की पावर टू एक्स। तो ई की पावर टू एक्स तो ऐसे ही रहेगा, ई की पावर टू एक्स और माइनस ई की पावर एक्स, ई की पावर एक्स ऐसे ही रहेगा इंटू ई, इसको लिख लेंगे ई की पावर वाई, तो ई की पावर वाई क्या हो जाएगा वी। ये वैल्यू आ गई, ये वैल्यू इधर लाएंगे तो ये आ जाएगा d v over d x plus e की power x into v equal to e की पावर टू एक्स। अब ये हमारी लीनियर differential equation होगी। कैसी बन गई, लीनियर differential equation. तो हम क्या करेंगे, इसका निकालेंगे इंटीग्रेटिंग कांस्टेंट, इंटीग्रेटिंग फैक्टर। तो इंटीग्रेटिंग फैक्टर क्या हो जाएगा इसका, ये हो जाएगा e की power integral v d x, sorry p d x, p है कितना, e की पावर x और डी एक्स। तो e की पावर x का इंटीग्रल करेंगे तो क्या आ जाएगा, e की पावर e की पावर x आ जाएगा और वो आ जाएगा x। तो ये x आ गया, या नहीं x नहीं आएगा, यहाँ पर यही रहेगा वैल्यू, e की पावर e की पावर x। अब हम लोग क्या करेंगे, इसका निकालेंगे सोल्यूशन। तो इसका सोल्यूशन क्या हो जाएगा, यहाँ से इसको इधर लिखते हैं, सोल्यूशन क्या हो जाएगा इंटीग्रल v, क्योंकि b होगा y नहीं होगा यहाँ पर, तो v into integrating factor कितना है, e की पावर e की power x equal to integral, उसके बाद दिया है q, q कितना है, q है e की पावर टू एक्स, तो इसको लिख लेंगे e की पावर x into e की पावर x, और इंटीग्रेटिंग फैक्टर कितना आया, ये आया e की पावर e की power x d x plus c, ये वैल्यू आ गई यहाँ से। अब हम लोग इसमें पुट कर लेंगे e की power x equal to t, तो इसका डिफरेंशियल करेंगे e की power x d x equal to d t, तो ये वैल्यू आ जाएगी इंटीग्रल e की power x equal to t है, तो e की पावर टू एक्स क्या हो जाएगा टी स्क्वायर, और ये हो जाएगा e की पावर e की पावर t और डी एक्स इक्वल टी ना करके, क्योंकि एक जो है e की पावर x D x ये इसमें चला जाएगा डी टी में, तो ये आ जाएगा e की पावर t और e की पावर t, तो अगेन ये e की पावर टू टी हो जाएगा, ये हो जाएगा e की power two t d t plus integrating constant. यहाँ से क्या आ जाएगा टू नहीं आ जाएगा, यहाँ आ जाएगा t into ई की पावर t, अब इसको इंटीग्रेट करेंगे तो क्या आ जाएगा, t का इसको फर्स्ट मानेंगे t और e की पावर t का e की power t minus one into e की पावर t और डी टी प्लस सी। तो ये वैल्यू आ जाएगी t e की पावर t minus ई की पावर t plus constant. तो इसमें से कॉमन ले लेंगे तो आ जाएगा t minus one ई की पावर t plus सी। ये वैल्यू आ गई यहाँ से। इधर क्या चलेगा हमारा, ये चलेगा v into ई की पावर t, v into ई की पावर t। अब यहाँ से v equal to क्या हो जाएगा, e की पावर t से डिवाइड कर देंगे तो v equal to हो जाएगा t minus one plus c e की पावर माइनस टी। अब b हमारे कितना माना था, e की पावर y, तो ये आ जाएगा e की power y equal to t कितना है, e की power x minus one plus c और e की पावर माइनस टी की जगह कितना, e की पावर माइनस एक्स। तो ये वैल्यू आ गई यहाँ से। तो इसके अकॉर्डिंग हमारा जो कौन सा ऑप्शन बनेगा, ए बी सी डी में से e की पावर वाई एक्स, e की power x minus one plus c e की पावर माइनस ई की पावर माइनस, ये माइनस एक्स नहीं होगा, यहाँ होगा प्लस एक्स। तो इसके अकॉर्डिंग ऑप्शन नंबर हमारा ए करेक्ट हो जाएगा। दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास है y p minus x p square minus a equal to zero. तो इसका जनरल सोल्यूशन क्या होगा ये पूछा गया है। ये क्वेश्चन आया है T G T two thousand one में। तो अगर यहाँ बात करें y p minus x p square minus a equal to zero की, तो एक तरीके क्या है ये, तो ये है क्लैरेट्स इक्वेशन, यानी y p minus x p square equal to a which is Clairaut's equation, C L A U C L A I Clairaut's equation. तो इसका सोल्यूशन क्या हो जाएगा, पी की जगह हम लोग सी पुट कर देंगे, पी की जगह सी पुट कर देंगे तो ये आ जाएगा y c minus x c square equal to a. तो यहाँ से वाई क्या हो जाएगा, अगर सी से डिवाइड कर देंगे तो आ जाएगा x c equal to a upon c, a upon c, या वाई इक्वल टू क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा c x plus a upon c. तो इसके अकॉर्डिंग हमारा ऑप्शन नंबर डी यहाँ से करेक्ट हो जाएगा।
तो काफ़ी सिंपल क्वेश्चन था, बस लॉजिक लगाना था कौन सा ऑप्शन इसमें करेक्ट हुआ। दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास है the solution of the differential equation x minus one d y equal to y d x. यहाँ पर वाई ऑफ जीरो दिया गया है माइनस पाँच। तो ये क्वेश्चन आया है T G T nineteen ninety nine में। तो इस क्वेश्चन को हम लोग सॉल्व करेंगे। तो हमें दिया गया है x minus one d y equal to y d x. तो इस तरीके से क्वेश्चन करने के लिए हम लोग इसको सेपरेट कर लेंगे, यानी कि डी वाई की तरफ वाई की टर्म लाएंगे और एक्स की तरफ डी एक्स, डी एक्स की तरफ तो एक्स वाले टर्म, यानी कि ये आ जाएगा। अब इसको इंटीग्रेट कर देंगे, तो इसको इंटीग्रेट करेंगे तो यहाँ से वैल्यू क्या मिलेगी हमें, तो ये तो हो जाएगा हमारा लॉग वाई इक्वल टू ये हो जाएगा लॉग एक्स माइनस वन और प्लस इंटीग्रेटिंग कॉन्स्टेंट इसको मान लेंगे प्लस लॉग सी, क्योंकि सब लॉग में आ रहे हैं तो हमने लॉग सी मान लिया। तो यहाँ से क्या आ जाएगा, ये हम लोग चाहें इसको माइनस भी कर सकते हैं, चलो प्लस करते हैं। तो यहाँ से आ जाएगा log y equal to log c x minus one, यानी कि log m plus log n क्या हो जाएगा लॉग लॉग एम एन। तो यहाँ से लॉग लॉग कैंसिल हो जाएगा, तो y equal to आ जाएगा सी एक्स माइनस वन, ये वैल्यू आ गई y equal to c x minus one. तो इसको इक्वेशन नंबर वन डालेंगे। अब हमें उसने दिया है कि y of zero equal to minus five, यानी एक्स की अगर जीरो पुट करेंगे तो वाई की वैल्यू कितनी है माइनस पाँच, तो माइनस पाँच इक्वल टू सी और एक्स की जीरो माइनस वन, तो यहाँ से सी कितना आ जाएगा, सी हमारा गया फाइव। जब सी पाँच आ गया तो इसमें वैल्यू इक्वेशन नंबर वन में पुट कर देंगे, तो क्या आ जाएगा यहाँ से फ्रॉम वन, तो ये आ जाएगा y equal to सी की वैल्यू फाइव और x minus one. तो इसके अकॉर्डिंग हमारा ऑप्शन नंबर ए यहाँ से करेक्ट हो जाएगा। तो दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास है the solution of differential equation. हमें differential equation दी गई है d cube plus three d square plus three d plus one into y equal to e की पावर टू एक्स। तो इस क्वेश्चन को हम लोग करेंगे तो सबसे पहले इसका निकालेंगे कॉम्प्लीमेंट्री फैक्टर। तो इक्वेशन पहले हम लोग लिख लेते हैं। ये हमें दी गई है d cube plus three d square plus three d plus one of y equal to e की पावर टू एक्स, ये वैल्यू दी गई है हमें। तो इसका कॉम्प्लीमेंट्री फैक्टर क्या आ जाएगा, सी एफ, ये आ जाएगा, डी की जगह एम कर लेंगे तो m cube plus three m square plus three m plus one equal to zero. अब एम की ये कौन सी इक्वेशन है, तीन घात की इक्वेशन है, तो इसको हम लोग सॉल्व करेंगे। तो यहाँ से अगर हम देखें M cube plus three m square plus three m plus one equal to zero. तो ये वैल्यू दी गई। तो एक तरीके से देखा जाए ये एम प्लस वन का होल क्यूब का फार्मूला ये है, यानी कि एम क्यूब प्लस वन क्या आ जाएगा, a cube plus b cube plus three a b. देख इसको खोलते हैं, m cube plus one plus three m और m plus one equal to zero. तो ये आ जाएगा three m square plus three m plus one plus m cube. तो ये वैल्यू यही आ गई। तो एक तरीके का ये फार्मूला ही है एम प्लस वन का होल क्यूब का। तो इस तरीके से तो इसके कितने रूट आएंगे, एम इक्वल टू आ जाएगा माइनस वन, माइनस वन और माइनस वन। तो एम के तीन रूट आ गए। तो इसका कॉम्प्लीमेंट्री फैक्टर क्या आ जाएगा, कॉम्प्लीमेंट कॉम्प्लीमेंट्री फैक्टर आ जाएगा c one plus c two x plus c three x square और ई की पावर माइनस एक्स, ई की पावर माइनस एक्स, ये वैल्यू आ गई यहाँ से। अगर पी आई की पी आई की बात करें तो यहाँ से क्या आ जाएगा, one upon d plus one का होल क्यूब और हमारा ये क्या है, ई की पावर टू एक्स। तो यहाँ डी की जगह हम लोग टू रिप्लेस कर देंगे, डी की जगह टू रिप्लेस कर देंगे, क्या आ जाएगा, ई की पावर टू एक्स ऐसे रहेगा अपॉन टू प्लस वन का होल क्यूब। तो ये आ जाएगा थ्री, थ्री का होल क्यूब ट्वेंटी सेवन, तो ये आ जाएगा ई की power two x upon twenty seven. तो इसका जनरल सोल्यूशन क्या आ जाएगा यहाँ से, general solution y equal to C F plus P I, यानी कि complementary factor plus P I. तो यहाँ से वैल्यू क्या आ जाएगी, कितना आया, ये आया है c one plus c two x plus c three x square और ई की पावर टू है, ई की power minus x plus one upon twenty seven e की पावर टू एक्स। तो ये वैल्यू आ गई हमारी। तो इसके अकॉर्डिंग अगर देखा जाए तो इसके अकॉर्डिंग हमारा ऑप्शन नंबर इसमें से डी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा, यानी कोई भी ऑप्शन इसमें करेक्ट नहीं मिलेगा, ऑप्शन नंबर डी यहाँ से करेक्ट हो जाएगा। तो दोस्तों कैसा लगा आज का वीडियो कमेंट करके बताइएगा और वीडियो को शेयर कर दीजिएगा। Thank you for watching this video.